Lok Sabha चुनाव से पहले निकाली जाएगी भारत जोड़ो यात्रा। तारीख और रूट तय, राहुल गांधी की मंजूरी का इंतजार। राहुल ने दिए संकेत, सप्ताह भर में तय हो जाएगा पूरा प्लान। लोकसभा चुनाव से पहले एक बार फिर राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा पर निकलने वाले हैं। राहुल के नेतृत्व में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा अरुणाचल प्रदेश से शुरू होगी और गुजरात पहुंचकर समाप्त होगी। यात्रा जनवरी के दूसरे सप्ताह में शुरू होगी। उम्मीद है कि 10 से 14 जनवरी के बीच यात्रा शुरू हो सकती है और 15 मार्च से पहले यह गुजरात पहुंचकर समाप्त हो जाएगी, क्योंकि 15 मार्च के आसपास ही चुनाव आयोग लोकसभा चुनाव का ऐलान कर सकता है। इसलिए चुनाव के ऐलान से पहले यात्रा पूरी करनी होगी। सीडब्ल्यूसी की बैठक कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि एक महत्वपूर्ण बात कार्य समिति के समक्ष रखना चाहता हूं। पिछले कई महीनों से पार्टी के सभी नेता और कार्यकर्ता एक स्वर में लगातार एक मांग मेरे सामने रखते हैं कि राहुल गांधी से पूर्व से पश्चिम, east to west Bharat Jodo Yatra करने का आग्रह करें। मैं कार्य समिति में राहुल गांधी के समक्ष ये बात रखता हूं और निर्णय आप सभी पर छोड़ता हूं। सीडब्ल्यूसी ने इस मामले में फैसला लेने का अधिकार राहुल गांधी को सौंप दिया है, क्योंकि यात्रा का नेतृत्व उन्हें ही करना है। राहुल गांधी ने कहा कि वो सोचकर जल्दी जवाब देंगे। वैसे कहा जा रहा है कि राहुल गांधी इस यात्रा के लिए खुद को मानसिक रूप से पहले ही तैयार कर चुके हैं और वो जल्द ही यात्रा का ऐलान कर देंगे। यात्रा के लिए सिर्फ दो महीने का समय ही मिलेगा। ऐसे में साठ दिन में चार हजार किलोमीटर की दूरी नापना सहज नहीं होगा, इसलिए यात्रा का इस बार हाइब्रिड मॉडल अपनाया जाएगा। यात्रा कुछ दूर पैदल चलेगी तो ग्रामीण और जंगल और पहाड़ वाले क्षेत्र जहां आबादी बेहद कम होगी वहां पर यात्रा वाहन से की जाएगी। यात्रा में जगह जगह नुक्कड़ सभाएं होंगी, साथ ही हर राज्य में एक बड़ी रैली भी आयोजित की जाएगी। भारत जोड़ो पार्टी एक की तरह इस बार की यात्रा में भी राहुल गांधी हर राज्य में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। इस बार यात्रा सबसे ज्यादा यूपी, गुजरात, बिहार और बंगाल जैसे राज्यों में बिताएगी, जहां बीजेपी और इंडिया गठबंधन के बीच कांटे की टक्कर होना तय माना जा रहा है। और भारत जोड़ो यात्रा एक के दौरान जो राज्य छूट गए थे वो दूसरी यात्रा में कवर किए जाएंगे। यात्रा के दौरान इस बार नुक्कड़ नाटकों का सहारा भी लिया जाएगा, जिसमें मोदी सरकार की कमियां बताई जाएंगी। इससे पहले राहुल गांधी की अगुवाई में कांग्रेस ने 12 सितंबर को भारत जोड़ो यात्रा तमिलनाडु के कन्याकुमारी से शुरू की थी, जो 12 राज्यों से होते हुए जम्मू कश्मीर में समाप्त हुई थी। 136 दिनों में इस यात्रा के जरिए 4000 किलोमीटर से ज्यादा यात्रा की, की गई थी। कांग्रेस ने इस यात्रा का उद्देश्य भारत को एकजुट करने, साथ आने और राष्ट्र को मजबूत करने का बताया था। यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने कई जनसभाओं को संबोधित करते हुए केंद्र सरकार पर निशाना साधा था। पूरी यात्रा के दौरान राहुल गांधी का हाफ टी शर्ट पहनना भी मुद्दा बना था। वैसे भारत जोड़ो यात्रा से पहले कांग्रेस की यूपी में यूपी जोड़ो यात्रा भी निकल रही है। ये यात्रा बीस दिसंबर से शुरू हुई, जिसका नेतृत्व उत्तर प्रदेश कांग्रेस प्रमुख अजय राय और अन्य नेताओं ने मां शांकभरी देवी के मंदिर में पूजा अर्चना करने के बाद सहारनपुर जिले में यूपी जोड़ो यात्रा शुरू की। कांग्रेस की यूपी जोड़ो यात्रा अल्पसंख्यक आबादी वाले जिलों से होकर गुजरेगी और 10 जनवरी 2024 को लखनऊ में शहीद स्मारक पर समाप्त होगी। यात्रा सहारनपुर, देवबंद, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, शाहजहांपुर, लखीमपुर, सीतापुर और लखनऊ से गुजरेगी। फिलहाल कांग्रेस को राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से बेहद ज्यादा उम्मीद है, क्योंकि इस बार यात्रा जिन राज्यों से निकल रही है उनमें 2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस बुरी तरह से हार गई थी और इस बार कांग्रेस को उम्मीद है कि अगर बीजेपी को गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और यूपी में पुराना प्रदर्शन दोहराने से रोक दिया गया तो उसे आसानी से केंद्र की सत्ता से बेदखल किया जा सकता है। Bureau report, the Navdarpan news.